जल है तब जीवन है जली नहीं होगा ना जिन्दा रहेंगे ना जमीन में कुछ होगा तो मनों से कैसे बचेगा जल है तब जीवन है ये उस महिला की कहानी है जिसका जोश जल की तरह बहता है ये है बसंती देवी उत्तराखन की कोसी नदी की रक्षक इनके लिए आजादी का मतलब है जल और जगत की रक्षा करना फिर उनका संग्थन बनाए, दूसरे दिन से तुसरे जंगल बचाने का काम की जब मेरे पूरे लोग मेरे साथ रहें तब हमने प्रिक्षा रोपन किया जंगल बचाने का काम कियां मेरे साथ पिर तकोसी मानो को हात मै से टेयर बाद मैं पंदर दिन पड्यात्रा ही development तब उन्होंने कहा, मां आज तक आपने हमको जिन्दा रखा, अब हम आपको जिन्दा रखंगे. अब स्रोतों में भी पानी है, धारों में भी और मुझे बहुत अच्छा लगता है. जो कोसी नदी में जब पानी जाता है सीधे. मुझे जो मैं बालवाडी में काम करती थी, मुझे महने का पचास उपया मिलता था. पचास उपया में खाना रहना जो भी करना था वो करते थे, पर आज इतना बड़ा सम्मान मिला, जब लोगों ने मुझे को कहा कि तुमको पदमश्री पुरूशकार मिला है, सबसे बड़ी बात तो यही है कि लोग, इतने लोगों ने मुझे कहां कहां से बुलाया, यह सबसे बड़ी बात है. जल की तरह मैं भी बहती रहूंगी और जल की सेवा करूंगी. बसंति देवी की कहानी भारत के इतिहास के पन्नों से अगली पीड़ी के कानों तक एक नदी की तरह बहती रहेगी. भारत की प्रेड़ना दायक महिलाओं की कहानिया लेकर हम जल्द ही लोट आएंगे. आजादी की अम्रित कहानिया. सूचना एवन प्रसारन मंत्राले और नेट्फ्लिक्स द्वारा प्रस्तुत.